असलाम वालेकूम आज आपके साथ शेर करें हूँ चीज कॉन चाट रेसिपी रेसिपी शुरूँ करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्टे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले प्राइपेन को मैंने गरम रखा है केस्ती फ्लेम लो है इसमें हम हाफ टी स्प पिट कॉन में यहाँ पर एक कप इस्तेमाल किये हैं बटर और मकाई को हम अच्छे से पहले सौटे कर लेंगे लो फ्लेम पर हमें से सौटे करना है बटर और कॉन को लो फ्लेम पर एक मिनित तक हम सौटे होने देगे उसके बाद हम इसमें कुटी हुई काली मिर्ज एड़ क आप अपने टेस्ट के अकोडिंग एड़ करें बटर और कॉन के साथ हमें काली मिर्ज और नमक को लो फ्लेम पर एक मिनित तक सौटे करना है इस तरह जब काली मिर्ज नमक बटर और कॉन को सौटे करके चीज को चाट बनाई जाती है उसका जो टेस्ट है वो नेश्ट चिली फ्लेक्स एड़ कोटीवी लाल मिर्चे वन फोर टीस्पून मैंने यहाँ पर मिक्स्ट हर्ब इस्तेमाल किया है यह बिल्खुल ऑप्शनल है आपके पास अवेलेबल हो तो आप एड़ कर सकते हो वरना स्किप कर सकते हो इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर देगे और ग जेस की फ्लेम बन करने के बाद आप इसे इसे भी सर्फ कर सकते हो यह हमारी जो मॉल में मिलने वाली बटर कॉर्ण चाट होती है ने वह बनकर तयार हो गए है अब हम इसमें एक चमश मायूनीस एड़ करेंगे और वनफोर्थ कप मेनिया पर चीज एड़ किया है मोजरेला इसका मेनिया इस्तमाल किया है आप अपनी पसंद का कोई भी चीज ले सकती हो कॉर्ण हमारी गरम है इसलिए हम इसे फटापट चीज के साथ मिक्स कर देंगे गेस की फ्लेम हमने बन कर दी है लेकिन जो पैन और कॉर्ण है हमारे वह अच्छे से गरम है इसलिए चीज हमारी तुरंत ही मेल्ड हो जाएगे इन सबको हम अच्छे से एक मिक्स दे देंगे चीज कॉन चाट हमारी तयार है गरमा गरम चीज कॉन चाट को सर्फ करेंगे गानिश करेंगे हम इसे चीज और चिली फ्लेक्स के साथ गरमा गरम इंजोई करें बारिश की मुसम में गरमा गरम कोड़ चार्ट बना कर इंजोई करें और अपना फीडबेक कमेंट में देना ना भूलें रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने फेमिली और फ्रेंस के साथ चैनल पे नए हैं तो आपसे हमारी हमबर रिक्वेश्ट है प बाइ के के रला हाफिस